हम बात कर रहे हैं IRFC की आज के दिन की बात करें तो IRFC फिलाल जो हमको साइड़ वेस ट्रेट करता नजर आ रहा है हम देख सकते हैं इस वक्त 172.30 पैसे पर ट्रेट करता नजर आ रहा है गिरावट के बात स्टॉक ने बांस बैक किया है और हम देख सकते हैं एक रेंज में स्टॉक फसा हुआए कुछ दिनों से 180 के लेवल पर rejection फेस कर रहा है और 170 के लेवल पर स्टॉक सपोर्ट लेता नजर आ रहा है 170 इसका सपोर्ट लेवल है यहां से एक jump stock ने दिखाया था, rejection लेकर गिरावट आई, 170 के बाद support अगें jump, same level पर rejection गिरावट, और same level पर support लेता नज़र आ रहा है, 170 का level, यह इसका major support है, इसको नीचे की और breakdown नहीं कर रहा है, वो सकता है एक बार stock गिरावट भी दिखा जाए, 170 के support को breakdown करता नज़र आ जा 164 के level से इसका खेल फलटे नज़र आ सकता है, हो सकता है गिरावट डिकाए एक बार, 164 तक की, लेकिन chance बने हैं अप साइट के, क्योंकि जो पड़े pillars नीचे के और इंटर्वे हैं, इस range में बड़े हैं, बने हैं, बड़ा selling देखने के लिए नहीं मिला, पेनिक कराया जा स सकता है, लेकिन वह इसे chance बने हैं, आप train के, तो immediate target stock जहां से rejection phase करता, multiple stem नज़र आया था, 175, 176 का level, break out कर जाता है, तो अगला target 180, जिस range में stock फसावा है, जहां से stock rejection phase करता, नज़र आ रहा है, 180 का level, अगर bonds back करता है, stock और 180 के level से बड़ा selling देखने के लिए नहीं मिलता, stock इसके आसपास ही trade होता है, या तो फिर बड़ी buying के साथ 180 का level break out होता है, बड़ी buying के साथ break out होता है, या तो फिर इसके आसपास trade करता है, तो वह इसे condition में 180 का level, अगर break out हो जाता है, तो फिर बड़ी तेजी IRFC दिखा सकता है, फिर आमको next target 190, और again 200 टक का jump फिर IRFC में stock फिर दिखा सकता है, वीडियो education purpose के लिए कोई buy sell या hold की सला नहीं है, अगर आप teammate account open करना जाते हो, तो description में दीगई link से कर सकते हो,